Welcome to the BS online study. स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel BS online study में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में 20, 21 और 22 दिसंबर के जितने भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर हैं उनको आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों अगर आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट करें। तो दोस्तों देर न करते हुए चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों अगर आप सभी लोगों को इसका Pdf चाहिए तो आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे Telegram group का लिंक दिया हुआ है, आप लोग वहां से Telegram group ko join कर लें। और अथवा जो है at the rate S classes one two three Telegram में सर्च मार के आप लोग वहां से भी ज्वाइन हो सकते हैं। तो दोस्तों चलिए हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आज का पहला प्रश्न रहेगा दोस्तों, गुरुग्राम में किया गया भारत के पहले उत्कृष्टता केंद्र यानी COE का उद्घाटन। दोस्तों आप सभी लोगों को बता दें, कौशल विकास राज्य मंत्री राजकुमार सिंह, कौशल विकास राज्य मंत्री कौन है दोस्तों? राजकुमार सिंह ने गुरुग्राम में बिजली क्षेत्र में कौशल विकास के लिए पहले उत्कृष्टता केंद्र यानी COE का उद्घाटन किया। दोस्तों COE की स्थापना बात करेंगे तो हरियाणा के गुरुग्राम में स्थित राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संस्थान के परिसर में की गई है। यह नया केंद्र भारत सरकार के कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा और युवा मंत्रालय फ्रांस सरकार द्वारा श्नाइडर इलेक्ट्रिक के सहयोग से स्थापित किया गया है। बढ़ते हैं दोस्तों आज के अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों जो आज का हमारा अगला प्रश्न है वह है, उत्तर प्रदेश ने ग्रामीण क्षेत्रों के लिए शुरू किया वर्षत यानी वरासत अभियान। दोस्तों उत्तर प्रदेश सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में संपत्ति और भूमि संबंधी विवादों को रोकने के लिए एक विशेष अभियान यानी वरासत प्राकृतिक उत्तराधिकारी की जो है शुरुआत की है। दोस्तों बात है उत्तर प्रदेश की, तो दोस्तों उत्तर प्रदेश की बात है तो उत्तर प्रदेश की राजधानी आप सभी लोगों को पता है लखनऊ है। और दोस्तों उत्तर प्रदेश की जो राज्यपाल हैं वह है आनंदीबेन पटेल जी हैं। और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की बात करेंगे दोस्तों योगी आदित्यनाथ जी हैं। बढ़ते हैं दोस्तों आज के अगले प्रश्न की तरफ।
आज का हमारा अगला प्रश्न है मित्रों, राजनाथ सिंह ने हैदराबाद में अत्याधुनिक एचडब्ल्यूटी परीक्षण सुविधाओं केंद्र का किया उद्घाटन। दोस्तों जो हमारे केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह ने हैदराबाद तेलंगाना में डीआरडीओ की अत्याधुनिक हाइपरसोनिक विंड टनल यानी एचडब्ल्यूटी परीक्षण सुविधा केंद्र का जो है उद्घाटन किया है। बढ़ते हैं दोस्तों आज के अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, एस क्या दिया हुआ है दोस्तों, एस जयशंकर ने पांचवी वार्षिक ग्लोबल टेक्नोलॉजी पांचवी वार्षिक ग्लोबल टेक्नोलॉजी समिट को किया संबोधित। दोस्तों ग्लोबल टेक्नोलॉजी समिट यानी जीटीएस के पांचवें संस्करण वार्षिक का आयोजन वर्चुअली विदेश मंत्रालय एमईए भारत सरकार द्वारा कार्नेगी इंडिया यानी सीआई के सहयोग से किया गया है। अन्य तीन सम्मेलन रायसीना संवाद, भू आर्थिक संवाद और हिंद महासागर सम्मेलन है। जीटीएस 2020 का जो विषय था दोस्तों, द जियोपॉलिटिक्स ऑफ टेक्नोलॉजी था। द जियोपॉलिटिक्स ऑफ टेक्नोलॉजी जो है, जो जीटीएस 2020 का जो है विषय यानी थीम थी। बढ़ते हैं दोस्तों आज के अगले प्रश्न की तरफ। आज का अगला प्रश्न है मित्रों, रतन टाटा को ASSOCHAM enterprise of the century award से किया गया सम्मानित। दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एसोचैम फाउंडेशन वीक 2020 को संबोधित किया है। बढ़ते हैं दोस्तों आज के अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों आज का अगला प्रश्न है अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस। दोस्तों बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस, तो अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस दोस्तों 20 दिसंबर को मनाई जाती है। दोस्तों इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडेरिटी डे यानी हर साल 20 दिसंबर को विविधता में एकता को चिन्हित करने और एकजुटता के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए विश्व स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस जो है मनाया जाता है। बढ़ते हैं दोस्तों आज के अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, विश्व बैंक ने भारत के के विकास में सहयोग करने के लिए, विश्व बैंक ने भारत के विकास में सहयोग करने के लिए विकास परियोजनाओं को दी मंजूरी। विश्व बैंक द्वारा 800 मिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक की भारत की चार परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। यह परियोजनाएं विकास संबंधी कई पहलुओं का समर्थन करेंगी, जो एक अस्थायी और लचीला अर्थव्यवस्था बनाकर भारत के पुनर्निर्माण के प्रयासों में मदद करेंगी।
बढ़ते हैं दोस्तों आज के अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है मित्रों, दिया हुआ है कानपुर में 5,850 करोड़ रुपए के निवेश से स्थापित किया जाएगा मेगा लेदर पार्क। दोस्तों कानपुर के रमईपुर गांव में 5,850 करोड़ रुपए के निवेश से मेगा लेदर पार्क स्थापित किया जाएगा। पार्क जो है मेगा लेदर क्लस्टर प्रोजेक्ट का हिस्सा है, जो पचास हजार लोगों के लिए प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार जो है पैदा करेगा। बढ़ते हैं दोस्तों आज के अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों गोवा मुक्ति दिवस। दोस्तों गोवा मुक्ति दिवस जो है प्रत्येक वर्ष 19 दिसंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है दोस्तों? 19 दिसंबर को। यानी दोस्तों गोवा लिबरेशन डे भारत में हर साल 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस के रूप में मनाया जाता है, जो उस दिन का प्रतीक है जब 1961 में पुर्तगाल के 450 वर्षों के शासन बाद भारतीय सशस्त्र बलों ने गोवा को मुक्त कराया था। दोस्तों बात है गोवा की, तो गोवा की राजधानी दोस्तों पणजी है। क्या है दोस्तों? गोवा की राजधानी पणजी। और गोवा के राज्यपाल दोस्तों भगत सिंह कोश्यारी हैं। कौन है दोस्तों? भगत सिंह कोश्यारी हैं। और गोवा के मुख्यमंत्री की बात करेंगे दोस्तों, गोवा के जो मुख्यमंत्री हैं वो प्रमोद सावंत हैं। कौन है दोस्तों? प्रमोद सावंत। और गोवा के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी और गोवा की राजधानी दोस्तों पणजी है। बढ़ते हैं दोस्तों आज के अगले प्रश्न की तरफ। आज का हमारा अगला प्रश्न है मित्रों, दिया हुआ ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स 2020 में भारत को मिला एक सौ ग्यारहवां स्थान। दोस्तों ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स 2020 दुनिया भर में नागरिक, आर्थिक और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के बारे में जानकारी देने वाला मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2020 जो है जारी किया गया है। और दोस्तों इसमें भारत का जो है दोस्तों एक सौ ग्यारहवां स्थान जो है मिला है। तो दोस्तों आज के वीडियो यहीं पर होते हैं समाप्त। अगर आप सभी लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने सभी मित्रों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर सपोर्ट करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद। मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।